रुक जाओ दिल दिवाने पूछूं तो मैं जरा लड़की है या है जादू खुश्बू है या नशा पास वो आये तो छुके मैं देखू जरा रुक जाओ दिल दिवाने पूछूं तो मैं जरा वाव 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 क्या बात है क्या बात है ये गाना इसकी एनर्जी और इसकी कंपोजिशन इसकी लिखाई इसका अरेंडमेंट आउड़ दवर्ड मैं ये गाने का जिकर इसकी कर रहा हूं कि आज मैं अपने दोस्त कि मेरे बहुत अच्छे दोस्त उदित नारायन के बारे में आप लोगों कूछ बताना चाहता हूं कि उदित नारायन जो है वो कि 1955 का उनका जन्म है और मैं समस्ता हूं कि उदित नारायन का यह जन्म जो है यह सच्ची तारीख है वरना कई बार लोग छुपा लेते हैं कि तो कि उनक्से मेरी पहली मुलाकाट जो हुई थी कि मैं समस्ता हूं कि 70 की बात है मैं राश्च्री प्रोडक्शन में एक कंपोजर काम किया करते थे उनका नाम था राजकमल उनके हां मैं गिटार बजाया करता था और वहीं उदित नारायन जी अपनी वॉइस का डेमो गा के देना देने के लिए वहां आये थे और उन्होंने गाना गाया था इवहाद है अब यह यह याद नहीं कि कौन सा गाया था लेकिन उनकी आवाज सुनके मुझे एक चीज लगाए कि इसा आदमी की आवाज में पावर है उदित नाराइण की बहुत लाउड और पार्टार हैं उदित नारायन की जो के उस तो वहां उन्होंने गाना गाया और कुछ गाके वो चले गए उनका काम बना या नहीं बना ये तो मुझे याद नहीं लेकिन पहली बार मैं उनको वह ही मिला था फिर उसके बाद ऐसा था कि उदित नाराइंजी स्ट्रगल कर रहे थे वो नेपाल और विहार के बॉर्डर में कहीं उनका घर है वहां से ही आये थे बंबे और स्ट्रगल कर रहे थे और बहुत ही सिंपल एक जोला रहता था उनके उसमें पॉनी की बॉटल ठोड़ा बद खाना और किताबें गाने की इस तरह से एक्चिल स्ट्रगल जो किया है जो नाराइंज ने किया है क्योंकि ना तो उनका सुभाव में खासियत यह है कि आप उदित नाराइन को डाठ दो कुछ भी बोल दो अगर वो बात काम से जुड़ी हुई है तो वो फिर रियक्ट नहीं करते हैं उसको सुन लेते हैं सुनने की जो शक्ति उदित नाराइन है मैंने किसी में नहीं देखी बहुत बार ऐ कि गर्मा-गर्मली हो जाती ही काम पे प्रिकन के बहुत सारी इसा होता है प्रडूसर का अब मारे जो के जूम में था को और वहां वो आके चुपचाब बैड़ जाते थे सबसे मिलते जूलते थे और तब उस वक्त मैं भी स्ट्रगल कर रहा था है कि मेरे पास भी कोई फिल्म विल्म तो थी नहीं तो मैं देखता था उनको और मैं देखके बड़ा इंस्पार होता था कि यार याद भी देखो अके कभी भी मिलता था कहीं कभी कभी तो ऐसा भी होता था कि कोई मुज्यक रेक्टर क्यां कोई स्टूडियो में टखरा गए कभी घर पे मिल गये साथ में कि दोस्ती हो गई मेरी तो कि ऐसा हुआ कि हम लोग यश्राज की फिल्म कर रहे थे और यह फिल्म बढ़ी कर रहे थे और पूरी जो यश्राज की टीम थी आपको उसमें जो में लोग थे वो सारे इंवाल्व थे कि कोई चीज मिस्स ना हो तो सारे गाने भी बहुत तराश्के बनाएं जो कि मैंने आपको बताएं है और उसमें कैसी सिच्वेशन थी कि भाई जो हीरो है वो पहले आप सब्सक्राइब करें तो उसके लिए बहुत हमने गाना भी बड़ा इनर्जी से रिकॉर्ड किया इसका रिदम पैटन देखिए आपका इसका आरेंग्मेंट देखिए आप इसकी पुरी बनावट गाने की देखिए तो उधित नराइंड को हम फोन कर रहे थे तो उधित जी की एक आदत थी वो अकसर ऐसा करते थे कि मैं बस पहुंच गया हूं मैं नीचे ही हूं मैं भी लिफ्ट में आ रहा हूं और वो इसलिए करते थे कि बहुत दूर से आना पड़ता था हम लोग वेस्टन आउडर जो था फोर्ट में स्टूडियो था और वो आत पार वेट करिया मैं नीचे हूं लिफ्ट में और यह करते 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 उसमें क्या हूं एक देड़ घंटा लग जाता था दो घंटे भी लग जाते थे तो प्रदूसर का प्रेशा राता था था हम पे तो हम लोग भी चुड़ी आते थे तो एक बार ऐसा हुआ कि वह बहुत किया थोड़ा रिसल भी किया था अपको लेकिन वो गाने में आप बिलीफ करिया ऐसा हुआ कि अधित नारेंड और हम लोगों पे थोड़ा एक गर्मा गर्मी हो गई और इस लेवल पे हो गई कि हम लोग एक्दम निराश हो गई कि यार यह तो जैसा उधित चिगा रहे हैं इसा तो चले गई नहीं तो ऐसा हुआ कि मैंने उधित को बुला कि यार देख तो यह गाना ही रिजेक्ट हो जाएगा क्योंकि इसमें हम लोग का भी करियर का सवाल है और तेरा भी सवाल है यह हो सकता है यह बुलें सिंगर ही बदल दो जो कि मैं तो बिल्कुल नहीं चाहत तो क्या करेंगे तो बुला अच्छा ऐसा है क्या तो हां मैं बल बल ऐसा ही होता है यह तो कसोटी का काम है अब आदिते चुपड़ा की फस्ट फिल्म में हो तो कहीं भी कॉम्प्रोइब करें उसको तो 100 ओट ऑफ हंडर्ड इची है तो बुला कि यार मैं तो पूरा जोर त लापस से समझाई कैसा ऐसा है वो शारुक पहले पागल की तरह प्यानों बजाएगा फिर वह सोचेंगे कि इसको कुछ आता नहीं है फिर वहां से गाना शुरू होता है तो यह इसमें जो एनर्जी हो पूरी चाहिए तो बोला ठीक है तो गया अंदर थोड़ा फेस फेस व जाओ दिल दिवाने पूछू तो मैं जरा यह उसमें जोश चाहिए था तो उदीत ने हम लोग को भी देखा कि यह लोग भी बहुत एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि फिर उसके जो उदीत नाराइग ने जो काया है आप बिलीव करिया अंत्रा अस्ताई वो जब काना खतम हुआ है तो उसके चेहरे में से जो कि करनी थी वह एक स्टीम एंजिन जैसा उसकी बड़ी करम हो गई थी ऐसा उसने जान लड़ा दी थी मैं गले लगा लिया उदीत नारे इनको मैं बहुत यार उदीत कमाल का गया है तो और आदीत चोपड़ा भी खुश मतलब पूरे गाना मैं अंगार लगा दूंगा और उसने अंगार लगा दी और यह उन्हाना तो फिर हिस्ट्री बन गया उसमें तो कितने ही इसके फॉलोवर बने और कितना ही लोगों ने पसंद किया फिल्म में यह गाना one of the most beautiful song of the film हलाके इस फिल्म में सारे ही गाने लाजवाब हैं ल अगरा इस बात का उदीत नारण को भी दुख है मुझे भी दुख है जब पहला हम लोग आपकोज सेमिल्टरीशली यारा दिलदारा फिल्म का भी म्यूजिक हम कर रहे थे लेकिन यारा दिलदारा का बात में शुरू हुआ था पहले जो जीता हो सिकंदर का हम लोग काम कर तो ये काम बहुत पैशन से ये काम हो रहा था क्योंकि ये हमारी पहली पिच्चर थी और हमारी जीवन की नईया ये फिल्म थी आप समझिए जो हमको मजधार से किनारे ले जाने वाली थी और ये फिल्म में म्यूजिक भी ऐसा अमर हुआ है कि मैं बयान नहीं कर सकता इतना ख तो पहला नशाहा पहला कर तो अब वो गाना कि आपको मुने बताया ही है कि मतना पैशन से बना था वह गाना फिल्म का एक रोमेंटिक गया है और बहुत ही खुबसरौरटव धन्ह से कंपोज किया गाना मजूफ आजमी के आवाज कितनी खुपसूरत है, क्या आवाज में रेजॉनेंस है, क्या आवाज में थिकनेस, देखिए, आपको मैं एक बात बताता हूं, कि सिंगर बहुत ज़्यादा तयार हो जाए, या बहुत ज़्यादा, वो इतना जरूरी नहीं है फिल्म के गाने के लिए, फि जिसके गाने में मज़ा आता था और ये गाता और जिनल स्टाइल से था ये वनफ दो और उर्जिनल सिंगर बोला जा सकता है यह नहीं तो रफीस साब को फॉलो करता है हलाके भग तो रफीस है वो किशुर कुमार को भी बहुत मानता है लेकिन ओरिजिनल सिंगर है ये बात की मैं इज़त करता हूँ क्योंकि ओरिजिनल्टी में अपना नाम करना बड़ा मुश्किल हो जाता है आज ऐसा वगत है कि कई उदित नारंड के कॉपी भी फॉलोवर कर रहे हैं ये मुकाम हासिल किया और उदित नारंड में बहुत-बहुत सारे उसको पुरुसकार मिले अवार्ड मिले उसको तक्रीबन कितने ही फिल्म फैर मिले हैं नेशनल अवार्ड भी दो बार मिला है और फिर उस पदम विभूशन है ज्यादा कर सब सिंगर पदम शिरी है लेकिने पदम विभूशन तक पहुंचा और ऐसा है कि उदित नारंड का प्रोड़क्शन होस भी उसने विहारी फिल्में बनाई बड़ा इंटर्प्राइजिंग इंसान है उदित नारंड और अपना आज तक उसके अधर क Zamamben में फेरक्शन है एक बहुत अच्छी बात है उदित नारंडिन आज भी आगा कर जाता है तो पहले कि अपकर 12 कि जो कम उमर की बात होती है अलगी बात होती है लिकिन काने में ऐसा नहीं लगता है ऑवास उमर चलक रही है इसा नहींusta यूव भी स किलगा तो ढट पहला निशार पहला खुमार नया प्यार है नया इंकजार कर लूँ मैं क्या अपना हाल है दिले बेकरार मेरे दिले बेकरार तू ही बता पहला नशार पहला खुमार यह composition अमर composition मतलब इस composition की craftsmanship और इसकी simplicity की कोई इसका सानी नहीं है इतना खुब्सूरत इस compose किया वो गाना है तो जब यह गाना बहुत popular हो गया हम लोग की भी गारी चल गई बहुत नाम हुए बहुत फिल्मिक कर रही ही हमने तो उदितना रहे मुझे अक्सर बोलता था कि यार जतिन इस साला पहला नशाप पहला खुमार को यह लोग नहीं दिया कि इत इतना अच्छा गाना और यह गाना और जिस गानरे को दिया हुं कि लॉटぜ सब मेरे दोस्त हैं और मैंने तो उन्हों नोगों ने काम किया अच्छा काम किया इसलिए वाड भी मिला उनको और इतने बड़े भाने के अपोजिट मिला लेकिन अजी कमपोजर अजी मुझे नहीं लगता है कि पहला नशा पहला कुमार के अलावा किसी भी गाने को मिल सकता था उस साल कोई इससे खुबसरत गाना to romantic गाना बहुत आपको गिनाट होनी नंगली में अगना कोईी अन्य है कि इससे जादा जो मुझे खास बातें लगती है एक तो उधीत नारेंड में शहन शक्ति बहुत है उसको कितना भी डाट लो आप रिकॉर्डिंग के टर्म कितना भी कुछ बोल दो वह गाता रहता है और आपकी आप जैसा चाहिए आपको कोशिश में लगा रहता है यह बात जो है इसकी यह म है तो उसको उसने जैसा क्रेट किया है वह वैसा आपको करके देना पड़ेगा है लेकिन कई सिंगर ऐसे हैं कि अपना प्रस्ताव रखते हैं कि जतिन जी ललीजी हम लोग ऐसा कर लें क्या तो वह भी कई बार अच्छा होता है क्योंकि नए ब्रिंट से नई क्रीटिव अब्रियों इतना एक्छिली मुझे कभी कई बार ऐसा लगता है कि मेरी कई चीजें उतना में मिलती है मैं भी बहुत लाइफ में बहुत सिंपल रहा और मैंने कभी एग्रेसिव कभी नहीं रहा जुक जुक के चलाओं मैं कई बार मुझे मेरे ही लोग इतना कुछ कह जाते थे मैं सुन लेता था वही वज़य थी कि 16-17 साल काम कर लिया वरना तो क्या होता अब भुगान जाने और उधितनारायन का मैं शुक्रिया इसलिए भी करना चाहता हूं कि एक वक्त ऐसा था कि मैं बहुत छोटे से घर पे उसी में म्यूजिक रूम भी था उस काम शुरू हुआ था मतलब चार-एक साल निकल गए थे वहां इस घर में वन बेडरूम हॉल का घर था तो मैं कोशिश कर रहा था कि मुझे कोई दूसरा घर मिल जाए था कि मैं अपनी एक फैमिली लाइफ लीड कर से क्योंकि वैसा होता था कि जब मैं हमारी सिटिंग चलत ता इस बात को सोचके तो मैंने जब घर लिया तो उदीत नाराइन और कुमार शानु दोनों ने मुझे हल्प की थी वो मैं हमेशा याद रखता हूं और मैंने उनकी बड़ी इज़त से वो हल्प जो थी वो लटा दी लेकिन उन्होंने मुझे की थी तो दोस्तों उदीत न की हैं तो मैं यह चाहता हूं कि मैं बड़े दिल से यह शेयर कर रहा हूं क्योंकि यह मेरी जीवन की एक पुंजी है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं तो आप लोग प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करिए मुझे मोटिवेशन मिलेगा और शेयर करिए जित करते हैं